जय हिंद। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फुल ब्रिज inverter के बारे में कि फुल ब्रिज inverter क्या होता है। सर हमने पिछले लेक्चर में हाफ ब्रिज inverter के बारे में पढ़ा था, inverter के डेफिनेशन के बारे में पढ़ा था, inverter का क्लासिफिकेशन हमने देखा था कि कितने तरह का inverter होता है। उसमें हमने ब्रिज inverter के देखा, सीरीज inverter के बारे में देखा, पैरेलल inverter को हमने देखा। क्लासीफाई तीन तरीका से हमने किया था। उसमें हम ब्रिज inverter में दो तरह का inverter, एक हाफ ब्रिज inverter, उसका हमने डिस एक्सप्लेनेशन भी किया कि हाफ ब्रिज inverter का पावर सर्किट डायग्राम क्या होता है, उसका आउटपुट वेव फॉर्म क्या होता है, ये सब कुछ हमने देखा था सर। आज हम इस वीडियो में हम फुल ब्रिज inverter के बारे में पढ़ेंगे। फुल ब्रिज inverter का हमने ऑलरेडी पावर सर्किट डायग्राम बना रखा है और लोड के क्रॉस जो आपको आउटपुट वोल्टेज और करंट मिलेगा उसको भी हमने वेव फॉर्म डायग्राम ऑलरेडी बना रखा है सर। देखो इधर पहले अब बात है कि ये पावर सर्किट डायग्राम ऑपरेट कैसे करता है, काम कैसे करता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ये सारा कुछ अभी हम समझाएँगे। तो देखो इसमें आपका क्या है सर, इसमें एक ही वोल्टेज सोर्स यूज करते हैं, एक ही वोल्टेज सोर्स यूज करते हैं वी एस, लेकिन उसमें आपका क्या है सर, दो तरह के वोल्ट, दो वोल्टेज सोर्स यूज होता है जिसका आपका वैल्यू होता है वी एस बाई टू होता है सर। मतलब इसका फुल ब्रिज inverter का कितना होता है सर, प्रत्येक सोर्स का जो वोल्टेज वैल्यू होता है वो आपका हाफ होता है। इसमें एक ही वोल्टेज सोर्स यूज करते हैं, वी एस होता है। इसमें चार थायरिस्टर यूज करते हैं, T one, T two, T three, T four. इसमें चार थायरिस्टर यूज होता है सर। इसमें चार diode, D one, D two, D three, D four. हम आपको मैं बता दूं कि आपका जो डायोड है वो आपका ए, किसी भी लोड के लिए अप्लीकेबल होगा except resistive load. Purely resistive load छोड़ करके किसी भी लोड के लिए हम डायोड यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि आपका डायोड यूज करने से आपका क्या होगा सर, जो आपका लोड में स्टोर्ड एनर्जी है इंडक्टर के कारण वो फ्री व्हील होगा डायोड के थ्रू। इसलिए हम रेसिस्टिव लोड छोड़ करके जितने भी लोड होगा सब में हम डायोड क्या करते हैं, यूज करते हैं। और इसमें आपका क्या है सर, एक ही वोल्टेज सोर्स यूज करते हैं वी एस। इसमें चार thyristor T one, T two, T three, T four, चार anti parallel diode. Anti parallel diode इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये देखो, ये डायोड के उल्टा कनेक्टेड है ना, ये डायोड जो है थायरिस्टर के उल्टा कनेक्टेड है, ये डायोड भी इस थायरिस्टर के उल्टा कनेक्टेड है, ये डायोड भी इस थायरिस्टर से उल्टा कनेक्टेड है। इसलिए इसमें कह रहे हैं कि हमारा चार एंटी पैरेलल डायोड कनेक्टेड है। कितना? Four anti parallel diode connected है। बात है कि सर्किट ये ऑपरेट कैसे करता है, काम कैसे करता है। यदि मान लो कि हमारा क्या है सर, यदि ये T1 और T4 एक साथ काम करे, T1 और T4 एक साथ ऑपरेट करे, तब आपका क्या होगा, T1 और T4 एक साथ ऑन हो जाएगा तो ये पूरा शॉर्ट हो जाएगा, माने सोर्स आपका शॉर्टेड, माने इस तरह से ऑपरेशन पॉसिबल नहीं है। यदि T3 या T4 एक साथ आपका क्या हो जाएगा, T3 या T4 यदि एक साथ ऑन हो जाए तो ये भी लोड क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट, यहाँ भी सोर्स आपका शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगा, ये भी ऑपरेशन आपका पॉसिबल नहीं होगा। मतलब T1 और T4 एक साथ कभी ऑन नहीं हो सकता है, T3 और T2 एक साथ कभी ऑन नहीं हो सकता है। आप देख सकते हो यहाँ डायोड का, सभी डायोड का आपका कैथोड जो है वो आपका सर, सभी डायोड का कैथोड आपका प्लस है, सभी डायोड का एनोड आपका क्या है सर, माइनस है। मतलब डायोड जो है सोर्स के कारण आपका रिवर्स बायस है। डायोड, सभी डायोड जो चार एंटी पैरेलल डायोड्स हैं वो सोर्स के कारण आपका रिवर्स बायस्ड है। लेकिन आप थायरिस्टर को देख लो, सभी thyristor T one, T two, T one, T two का आपका जो एनोड है वो आपका पॉजिटिव है, T, T four, T two का कैथोड है वो नेगेटिव है। मतलब सोर्स के कारण चारों थायरिस्टर आपका फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है। चारों थायरिस्टर किसमें है, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में। आप देख सकते हो, देखो ना, ये टी वन है, टी फोर है, तो टी वन और टी थ्री का देखो तो इसका एनोड, इसका एनोड प्लस है, टी फोर और टी टू का कैथोड देखो माइनस है। इसका मतलब चारों थायरिस्टर जो यहाँ है वो आपका फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है। फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड मतलब अभी चारों थायरिस्टर आपका क्या है, ऑफ है, मतलब अभी ऑन नहीं है। फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है लेकिन आपका ऑफ है, ये कंडक्ट नहीं कर रहा है। लेकिन सोर्स के कारण चारों एंटी पैरेलल डायोड किसमें है सर, वो आपका रिवर्स बायस है। बात है कि हमारा काम कैसे करेगा इन्वर्टर, एक साथ तो कभी T one T four operate नहीं हो सकता है, टी थ्री टी टू एक साथ ऑपरेट नहीं हो सकता है, तो ऑपरेट कौन-कौन होगा? तो देखो एक बार हमारा क्या है सर, ये at a time, at a time एक बार टी वन और टी टू काम करेगा, करंट आपका ऐसे फ्लो होगा, ऐसे फ्लो होगा, और एक बार आपका क्या ऑपरेट होगा, आपका टी थ्री और आपका क्या होगा, टी फोर ऑपरेट होगा। माने at a time, at a time आपका टी वन और टी टू ऑपरेट होगा और उसी इंस्टेंट में टी थ्री और टी फोर आपका ऑफ होगा। फिर जब आपका टी थ्री और टी फोर आपका ऑपरेट होगा, कंडक्ट होगा, तो उसी समय आपका टी वन और टी टू आपका क्या होगा, ऑफ होगा सर। ये दोनों आपका क्या होगा, ऑफ होगा। तो आइए हम ऑपरेशन को समझते हैं। चूँकि सभी थायरिस्टर अभी क्या है सर, सभी थायरिस्टर आपका फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है। तो मान लो हम T1 और T2 को, T1 और T2 को गेट पल्स दे रहे हैं। देखो IG1 और IG2, इसको इसको आपने गेट पल्स दिया, तो जो ही गेट पल्स दोगे तो आपका क्या हो जाएगा, गेट पल्स दोगे तो ऐसे क्लोज हो जाएगा, ये गेट पल्स दोगे तो क्या हो जाएगा, ये क्लोज हो जाएगा, और ये दोनों क्या रहेगा सर, ये दोनों ऑफ रहेगा।
ये दोनों अभी आपका क्या रहेगा, ऑफ रहेगा। अब देखो चूँकि डायोड तो ऑलरेडी ऑफ है, रिवर्स बायस है, कभी डायोड आपका कंडक्ट नहीं हो सकता है, तो ये वाला सोर्स लग रहा है यहाँ कनेक्टेड है, ये प्लस, ये वाला सोर्स लग रहा है आपका यहाँ कनेक्टेड है माइनस, माने सोर्स लोड के अक्रॉस जो वोल्टेज मिलेगा वी एस के बराबर। तो इस पोलैरिटी वाला वोल्टेज को हम प्लस मान रहे हैं, किसके बराबर मिल रहा है, वी एस के बराबर के मिल रहा है, किसके बराबर, वी एस। और ऑपरेट कौन कर रहा है, टी वन और टी टू, टी वन और टी टू ऑपरेट कर रहा है। तो वोल्टेज आपका क्या मिलेगा, वी एस के बराबर है। इसी डायरेक्शन में आपका करंट भी फ्लो होगा, आई नोट करंट भी आपका फ्लो हो रहा है। मान लो अब क्या है सर, टी बाई टू पर आपने टी बाई टू पर क्या कर दिया, इन दोनों को आपने कम्यूटेट कर दिया, फोर्स कम्यूटेशन करोगे चूँकि डीसी सप्लाई है ना, तो इन दोनों को मान लो आपने टी टू इंस्टेंट पर इन दोनों को ऑफ कर दिया, जो ही ऑफ करोगे तुरंत वोल्टेज आपका क्या हो जाएगा, जीरो। और जिस इंस्टेंट पर इन दोनों को आप टर्न ऑफ करेंगे उसी इंस्टेंट पर इन दोनों को आपका क्या करेंगे, गेट पल्स देंगे। माने टी थ्री और टी फोर को आप क्या करोगे, गेट पल्स दोगे। जो ही गेट पल्स दोगे तो ये ऑन हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा, और चूंकि इसको कम्यूटेट कर रहे हो तो ये ऑफ हो जाएगा, ये ऑफ हो जाएगा। तो अब देखो क्या है सर, अब, अब आपका क्या है सर, ये वाला देखो जा करके, ये वाला टर्मिनल इसके थ्रू आएगा, यह प्लस हो जाएगा, और ये टर्मिनल इसके थ्रू यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस। अब जो वोल्टेज मिला इस पोलैरिटी के साथ वी एस, अब करंट एन ए फ्लो होना शुरू हो जाएगा आई नोट। माने ए पोलैरिटी के साथ अब वोल्टेज मिल रहा है जब ये दोनों ऑन है, तो इस पोलैरिटी वाले वोल्टेज को क्या मानोगे, माइनस। तो ऑपरेट कौन कर रहा है सर, टी थ्री और टी फोर। तो इस पोलैरिटी वाले वोल्टेज को हमने माइनस लिया, तो करंट आपका अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होगा, तो करंट भी क्या दिखाएंगे, नेगेटिव। मतलब कंडक्ट कौन कर रहा है यहाँ, टी वन और टी टू, यहाँ कौन कंडक्ट कर रहा है, टी थ्री और टी फोर। उसी तरह, उसी तरह जब इन दोनों को ऑफ करोगे तो उसी इंस्टेंट पर इन दोनों को आप क्या दोगे, ट्रिगरिंग पल्स दोगे, तो ये दोनों ऑन हो जाएगा, तो इस तरह का वोल्टेज मिलना शुरू हो जाएगा। कौन ऑपरेट होगा, टी वन और टी टू। फिर जब इन दोनों को ऑफ करोगे तो इन दोनों क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। जब ये दोनों ऑन हो जाएगा तो आउटपुट वोल्टेज का पोलैरिटी ऐसा हो जाएगा, मतलब रिवर्स, ये क्या हो जाएगा, टी थ्री और टी फोर। तो इस तरह से आपका क्या है सर, आप फुल ब्रिज inverter का ऑपरेशन आप समझ सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि हर हमेशा जो आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है, आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है वो सोर्स वोल्टेज के बराबर है। मतलब जो आउटपुट वोल्टेज का आपका जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है वो आपका सोर्स वोल्टेज के आपका क्या है सर, बराबर है। मतलब यहाँ सोर्स का यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या हंड्रेड परसेंट है।
कितना है? हंड्रेड परसेंट। मतलब आपका फुल ब्रिज inverter का जो यूटिलाइजेशन फैक्टर है वो हाफ ब्रिज inverter से कितना है? दुगना है, ट्वाइस है। यहाँ देख लो ना, जो वोल्टेज आपका सोर्स का है वही वोल्टेज आपको लोड में मिल रहा है। मतलब यहाँ सोर्स का यूटिलाइजेशन फैक्टर आपका क्या हो गया सर? हंड्रेड परसेंट हो गया। क्या हो गया? हंड्रेड परसेंट हो गया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये ऑपरेशन आपको समझ में आ गया होगा। आप ध्यान रखिएगा, कंपैरिजन आप देख सकते हो, इसमें चार थायरिस्टर यूज करते हैं, चार एंटी पैरेलल डायोड यूज करते हैं। उसमें आप क्या है, दो थायरिस्टर यूज करते हैं, दो एंटी पैरेलल डायोड यूज करते हैं। तो ये आपका फुल ब्रिज inverter का आपका क्या था सर, आ, आपका ऑपरेशन था। ये समझिएगा, आपको परीक्षा में आता भी है कि हाफ ब्रिज inverter को डिस्क्राइब कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए विथ नीट एंड स्केच, आपका डायग्राम के साथ, मतलब नीट एंड स्केच डायग्राम, मतलब आपका अच्छे डायग्राम और अच्छे वेवफॉर्म के साथ उसको आप एक्सप्लेन कीजिए। तो आप क्या है, ये आपका फुल ब्रिज inverter का पावर सर्किट डायग्राम है। देखो हम बना देते हैं, थायरिस्टर था यहाँ, ऑपरेशन समझाने के लिए हमने वो बताया था। ये आपका थायरिस्टर था। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और अगले वीडियो में हम लेकर के आएंगे सीरीज inverter, उसके बाद मॉडिफाइड सीरीज inverter, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे पैरेलल inverter, फिर उसके बाद आएंगे आपका pulse width modulation technique of inverter, सब कुछ पढ़ेंगे, फूरियर एनालिसिस भी करेंगे inverter का। तो आज फिलहाल इतना ही, थैंक यू।